Hi, this is Tapas Mondal, welcome to let's learn. Assam से बहुत सारे कमेंट्स मुझे मिली हैं, मैं कुछ इंपॉर्टेंट कमेंट्स का रिप्लाई करूंगा इस वीडियो में, और इस कमेंट के थ्रू आप लोगों को बहुत सारे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन भी मिल जाएगा रिगार्डिंग Assam GDS, रिगार्डिंग GDS. तो फर्स्ट ऑफ ऑल शुरू करने के से पहले मैं एक बात बोलूँगा, चैनल पे अगर नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर करो, बेल आइकन को प्रेस करो एंड ओबियसली लाइक भी कर दो यार। रिजल्ट के रिगार्डिंग कोई भी इंफॉर्मेशन आएगा, कोई भी अपडेट आएगा तो उसके ऊपर मैं वीडियो बना दूंगा तुरंत, तो इसके लिए कोई टेंशन मत लो, ठीक है। थोड़ा सा वेट करना है आप लोगों को रिजल्ट के लिए। फर्स्ट हम एक कमेंट पढ़ेंगे, पी गगोई, शायद ये जो फ्रेंड है, ये फ्रेंड मुझे फ़ोन किया था, अगर आपने ही फ़ोन किए थे तो मुझे कमेंट पे एक बार श्योर कर दो, ठीक है। तो यहाँ पे आपने जो क्वेश्चंस पूछा, आजकल टेंथ क्लास एग्ज़ाम में स्कूल से ट्वेंटी मार्क्स देते हैं, हमारे टाइम में ऐसे नहीं होता था, तो सिलेक्शंस कैसे होगा Assam कैंडिडेट। तो आ, ये जो फ्रेंड है, इस फ्रेंड का यही क्वेश्चन है, जब शायद मुझे फ़ोन पे बोले थे आपने जो टेंथ पास किए तो 2005 या 2008 में पास किया था, तो उस टाइम स्कूल के हाथ में ट्वेंटी मार्क्स नहीं था, लेकिन आप जो कैंडिडेट पास आउट हो रहा है यहाँ पे कैंडिडेट के हाथ में, मतलब स्कूल के हाथ में ट्वेंटी मार्क्स है, तो वहाँ पे फुल मार्क्स मिल जा रहा है, लेकिन उस टाइम मेहनत करके मिलता था। तो यही क्वेश्चन है, तो कैसे सिलेक्शंस होगा, ये वन टाइप ऑफ डिस्क्रिमिनेशन हो जाएगा, ये आपका क्वेश्चन था। देखो GDS का जो सिलेक्शंस होता है, मेरिट लिस्ट यहाँ पे प्रिपेयर्ड होता है, यहाँ पे ऐसे ईयर के लिए कोई भी एडवांटेज नहीं है। आपका मार्क्स है जो टेंथ क्लास का परसेंटेज, उसके हिसाब से देखेगा फोर डेसिमल प्लेस तक, तो ऐसे कोई भी एडवांटेज नहीं मिलेगा। अगर कोई भी डिवीज़न, कोई भी डिवीज़न्स पे दोनों, दोनों कैंडिडेट का सेम मार्क्स होगा, then जिसका एज ज़्यादा होगा उसको एडवांटेज मिलेगा, और कोई भी एडवांटेजेस नहीं है जो प्रीवियस कैंडिडेट है, ठीक है। तो इसको ये फ़ोन पे भी आपको बोला था, ठीक है, और आपके थ्रू इस जितना भी GDS कैंडिडेट है सबको ये इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। तो thank you. Next Musharraf Hussain ने बोला, देखो GDS to PA, PA means postal assistant, exam दिया एक साल हो गया बट अभी तक रिजल्ट नहीं आया। ये भी एक जानने वाला चीज़ है। अभी तो तमिलनाडु का, उड़ीसा का, वेस्ट बंगाल का GDS टू एमटीएस जो एग्ज़ाम है, डिपार्टमेंटल कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स, इसका नोटिफिकेशन आ चुका है, अगस्त में एग्ज़ाम होगा, ठीक है। अब वो जितना भी दोस्त है वो दोस्त भी सुन लो कितने टाइम लगता है। ये मुशर्रफ हुसैन, ये जो दोस्त है, ये दोस्त GDS टू पोस्टल असिस्टेंट का एग्ज़ाम दिया था, एक साल हो गया अभी तक रिजल्ट नहीं आया। तो ऐसे ही होता है, इतना टाइम ही लगता है, एक साल लगता है, डेढ़ साल लगता है टोटल कंप्लीट होना। जैसे अपॉइंटमेंट पे मतलब जो पोस्टिंग होता है वहाँ पे भी तो टाइम लगता है। तो यही हाल है इंडिया का, यही हाल है सारे स्टेट में ही सेम हाल है, ठीक है। एक साल मतलब एक डिपार्टमेंटल कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए लग जाएगा। देखो नेक्स्ट यहाँ पे देखो, मैं Assam की कोलाघाट डिस्ट्रिक्ट का हूँ, मेरा 85.5 परसेंट है, any chance for my selections. देखो यहाँ पे कोलाघाट डिस्ट्रिक्ट का अगर कोई भी कैंडिडेट मेरा व्यूअर्स हो तो यहाँ पे कमेंट करके बताओ आपका कितना परसेंटेज है, इस डिस्ट्रिक्ट पे आप अप्लाई किए हो या नहीं हो और आपका कितना परसेंटेज है। तो यहाँ पे जो है लवली सॉन्ग श्योर भी हो जा, हो सकता है अगर दो तीन कैंडिडेट वहाँ पे अप्लाई किए हो तो उसका मार्क्स और इसका मार्क्स के साथ कंपेयर करके हम बोल बोल सकते हैं, ठीक है। आपको डिस्ट्रिक्ट और डिविजन्स आपको मेंशन करना है और परसेंटेज आपको मेंशन करना है। कोई भी अगर कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई करे तो यहाँ पे कमेंट करो, ठीक है। तो देखो Assam बोर्ड में यूपी के तरह इतना मार्क्स आता नहीं है। यूपी के देखो नॉर्मल मार्क्स ही 90 परसेंट नाइन्टी वन परसेंट सब हर कैंडिडेट को मिलता है ऐसे, लेकिन Assam बोर्ड में वेस्ट बंगाल बोर्ड में इतना मार्क्स होता नहीं है। तो आपके लिए 85.5 परसेंट जो है एनफ मार्क्स है GDS सिलेक्शंस के लिए, ठीक है। और ये मैं एकदम मतलब 100 परसेंट श्योर नहीं बोल पाऊँगा क्योंकि वेस्ट बंगाल का जो साइकिल वन का रिजल्ट था वहाँ पे 84 परसेंट मिल के भी कोई कोई कैंडिडेट को सिलेक्ट, कोई कोई कैंडिडेट का सिलेक्शन हो गया था और बहुत सारे कैंडिडेट ने मुझे कमेंट किया था 87.5 परसेंट था, सिलेक्शन नहीं हुआ। तो ये GDS पे कभी भी वन वन हंड्रेड परसेंट श्योर होकर बोल नहीं पाओगे, लेकिन आपका जो मार्क्स है वो सिलेक्शन के लिए एनफ है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे बोला आई कैन अगस्त में रिजल्ट आने के बाद कितना मंथ्स बाद पोस्टिंग या ज्वाइनिंग होगा, प्लीज़ रिप्लाई, हम्बलेस्ट रिक्वेस्ट, बहुत ज़रूरत है प्लीज़। देखो यहाँ पे बोला अगस्त में अगर रिजल्ट आएगा, सोचो आपका अगस्त में रिजल्ट आ गया तो उसके बाद कितने दिन लगेगा पोस्टिंग होने के लिए। देखो मैं अगर कंपेयर करूँगा अलग स्टेट के साथ, ठीक है, तो इस स्टेट के ऊपर तो डिपेंड करता ही है। जैसे यूपी का इतना बहुत ही फास्ट हो गया, ठीक है, अगर वेस्ट बंगाल के साथ Assam का कंपेयर करेंगे दोनों का हाल सेम है। वेस्ट बंगाल का जो साइकिल वन का रिजल्ट निकला था उसके बाद साइकिल वन का रिजल्ट निकला था जनवरी पे। अब अभी क्या हो रहा है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशंस के बाद अभी ट्रेनिंग हो रहा है, मतलब आप चल रहा है जुलाई, सिक्स मंथ सेवन मंथ लग गया, अभी भी ट्रेनिंग चल रहा है। आप सोचो इसके बाद पोस्ट ट्रेनिंग कंप्लीट होगा, पोस्टिंग होगा, मतलब nine month to twelve month, मतलब वन ईयर के आसपास लग जाएगा। आप ये समझ लो, क्योंकि प्रोसेस अभी स्लो होने वाला ही है, कभी भी फास्ट नहीं होगा Assam और वेस्ट बंगाल पे। आप ये दो स्टेट पे आप बोल ही सकते हो, यूपी का बात नहीं बोलेंगे, ठीक है। स्टेट के ऊपर बहुत डिपेंड करता है, ओबियसली डिपेंड करता है, लेकिन इंडियन पोस्ट कभी-कभी बोलता है, मतलब इंडियन पोस्ट पे वैकेंसी बहुत ही ज़्यादा है और मतलब जो, जो ऑलरेडी काम कर रहा है उसके ऊपर प्रेशर भी बहुत ही ज़्यादा है क्योंकि वैकेंसी ज़्यादा है, तो बहुत ही जल्दी वहाँ पे अपॉइंटमेंट मतलब पोस्टिंग करने का ट्राई कर रहा है इंडियन पोस्ट भी, लेकिन बहुत इंटरनल कुछ प्रॉब्लम है, इसीलिए मतलब यहाँ पे डिले भी हो रहा है। So this is the end of the discussion. Hope you all enjoyed the discussion. Don't forget to like, share and subscribe. Thank you and God bless you.